कि इसका भैया बता दो एक्सप्रेशन क्या है, कुछ वैल्यू रख के भी निकाल सकते हो, कुछ फॉर्मूला लगा के भी निकाल सकते हो। चलो मैं आज आपको फॉर्मूले से ही पढ़ा देता हूँ, ठीक है, वैल्यू का भी सजेशन दे दूंगा, टेंशन मत लो। ये है ना sine A minus sine B, क्या होता है sine A minus sine B में कॉस और साइन के टर्म्स में टर्म्स आते हैं। और देखो मैं टू नहीं लिखने वाला हूँ, मैं कुछ लिखूंगा नहीं, फॉर्मूला भी अगर लगाऊंगा तो ऐसे ही करूंगा मैं, ठीक है। तो ये cos A plus B by two और आपका वो आ जाएगा ना साइन, फिर अगला साइन के टर्म होगा sine A minus B by two. देखो यहाँ से क्या क्या मिलने वाला है मुझे, कॉस का टर्म मिलेगा seven plus five by two यानी सिक्स, कॉस सिक्स एक्स मिलेगा, और मुझे साइन मिलेगा एक्स, क्योंकि seven x minus five x by two. So ऊपर कॉस और साइन मिले, नीचे जब आऊँगा कॉस कॉस की बात कर रहे हैं तो कॉस कॉस में भी कॉस कॉस ही आता है, तो ये होगा cos A plus B by two यानी सिक्स एक्स मिलेगा, कॉस सिक्स एक्स, और साथ में कॉस एक्स मिलेगा, तो कॉस कॉस सिक्स एक्स वाले टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ बचेगा tan x sine by cos, ठीक है। ये पहला टर्म हो गया। अगले टर्म में अगर हम गए, जो दूसरा टर्म दिया है माइनस, यहाँ पर दिया है cos A minus cos B. Cos A minus cos B जो होता है वो साइन ए और साइन बी का फॉर्म देता है मुझे, तो उसमें बस ध्यान ये रखना होता है आपको, मैं करके दिखाता हूँ आपको। आपका होगा sine A plus B by two, छः चार दस बटे दो पाँच होगा, यहाँ भी वही आएगा। साइन साइन में आपके जो टर्म्स आते हैं वो जो है साइन कॉस के ही टर्म्स बनते हैं, राइट। तो आपको यहाँ देखिए कॉस कॉस बनेगा, सॉरी यहाँ साइन साइन बनेगा और यहाँ पर ये साइन और कॉस बनेगा। तो यहाँ पर पहला वाला जो टर्म है वो आपको साइन फाइव एक्स दे देगा, जो कि कैंसिल हो जाएगा ऊपर से, है ना। बचेगा फिर से आपका क्या, यहाँ से ध्यान से देखिए आपका क्या बच रहा है, यहाँ से आपका बचेगा साइन एक्स ऊपर, क्यों, क्योंकि ये वाला जो माइनस है और कॉस ए कॉस बी के एक्सप्रेशन जब हम लगाते हैं तो दूसरा जो टर्म होता है वो आता है this minus this by two, sine of four x minus six x by two. तो अल्टीमेटली वो भी एक माइनस बाहर लाता है तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ से भी आपको tan x मिल जाएगा, tan x और tan x क्या हो जाएगा, टू tan x हो जाएगा। तो आसान था, मतलब एक्सप्रेशन लगाना भी आसान था। वैल्यू देखो यहाँ पर आप रखोगे तो आपको समस्याएं नजर आएंगी, क्योंकि एक तो सेवन फाइव के टर्म्स दिए हुए हैं, तो आप थोड़ा रेफरेंस लेना, पिछले वीडियो में मैंने कराया था कि किस तरह की वैल्यूज़ रख के इस questions को किया जा सकता है, ठीक है, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। पर मैं आपको एक समस्या बता रहा हूँ इसमें, आप जरा थीटा 45 डिग्री और थीटा 15 डिग्री रख के जरा चेक करना, आपको एक समस्या नजर आएगी जो मुझे अभी दिख रही है, मैंने इसको देख के जान लिया कि इसमें एक प्रॉब्लम है वैल्यू रखने में, कुछ दिक्कत आएगी अगर आप 45 और 15 रखोगे तो। तो वैल्यू आप 45 और 15 एज्यूम नहीं कर सकते हो, आपको कोई और वैल्यू लेना पड़ेगा, लेट से theta is equal to 30 degree, और फिर आप इसको चेक कर लेना, आ जाएगा आंसर, कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं।